Assalamu Alaikum Dosto, मैं हूं Shahrukh और आप में से कई लोग वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहते होंगे, लेकिन उनके स्मार्टफोन का जो माइक्रोफोन है वो उतना अच्छा नहीं होगा, या फिर उनके DSLR का कैमरा का जो माइक्रोफोन है वो उतना अच्छा नहीं होगा और उनकी ऑडियो जो है बहुत ही ख़राब आती होगी। तो ऐसे में आपको ज़रूरत होता है एक एक्सटर्नल माइक्रोफोन का। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करूँगा यूट्यूब बिगिनर्स के लिए या फिर वीडियोग्राफी बिगिनर्स के लिए दो ऐसे माइक्रोफोन जो कि 1000 रुपये के अंदर में वन ऑफ the best हो जाते हैं अगर आपको ऑडियो रिकॉर्डिंग करना है या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग करना है। लेकिन सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, वरना आप ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग गैजेट्स को मिस कर जाएंगे। तो गाइज़ आज का जो सबसे पहला गैजेट है वो है गाइज़ Maono की तरफ से, जिसका मॉडल नंबर है AU400, और जो दूसरा है वो भी है गाइज़ Maono की तरफ से, जिसका मॉडल नंबर है AU100। और ये दोनों माइक्रोफोन बहुत ही कमाल के हैं। मैं इन्हें पिछले कई दिनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ गाइज़, और मैंने कई सारे जो पास्ट में वीडियोज़ बनाए हैं वो इन्हीं दोनों माइक्रोफोन्स की मदद से बनाए हैं। तो आप इससे पता लगा सकते हैं कि जी हाँ, मेरी ऑडियो क्वालिटी कैसी आ रही है। तो गाइज़ मैं आप लोगों को बता दूं ये दोनों माइक्रोफोन कौन कौन से और इनका क्या क्या काम है। तो जो सबसे पहला माइक्रोफोन है गाइज़ AU400, वो एक छोटा सा माइक्रोफोन है, यानी कि इसमें जो वायर आपको मिलती है वो लगभग 2 मीटर लंबी आपको मिलती है, यानी कि लगभग 6 फीट लंबी वायर मिलती है, जिसकी मदद से आप आसानी से काफ़ी अच्छे डिस्टेंस तक की वीडियो रिकॉर्डिंग या ऑडियो रिकॉर्डिंग जो है कर सकते हैं। लेकिन जो दूसरी माइक्रोफोन मिलती है गाइज़ वो काफ़ी ज़्यादा लंबी, यानी कि 6 मीटर, यानी कि लगभग 20 फीट लंबी वायर मिलती है, जिसकी मदद से अगर आप दूर से भी वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहें तो इतनी लंबी वायर की मदद से आप कर सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि दोनों के जो दोनों वायर्स है गाइज वो बिल्कुल ही DSLR को सपोर्ट करते हैं। तो जो Maono का AU400 है गाइज, इसके अंदर आपको सबसे पहले एक पाउच मिल जाता है, उसके बाद पाउच के अंदर से आपको ये माइक्रोफोन मिल जाएगा और आपको एक एडेप्टर मिलेगा। ये जो एडेप्टर है जैसे ही आप लगाएंगे इसे 3.5 mm जैक में, तो उसके बाद से ये DSLR compatible बन जाएगा। यानी कि अगर आपको इस छोटे से माइक्रोफोन को लगाना है स्मार्टफोन में तो डायरेक्टली लगा सकते हैं, लेकिन अगर आपको लगाना है DSLR में तो इस एडेप्टर की मदद से लगानी पड़ेगी। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है गाइस कि इस छोटे से माइक्रोफोन में आपको किसी भी तरह की बैटरी वगैरह की ज़रूरत नहीं है। तो ये बैटरी फ्री माइक्रोफोन है जो कि DSLR और स्मार्टफोन दोनों के साथ काम करता है। जो दूसरा माइक्रोफोन है गाइस, इसे भी आप ओपन करेंगे तो अंदर से इसकी पैकिंग काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है और इसमें आपको सबसे पहले एक 6.5 mm टू 3.5 mm का जैक मिलता है। तो अगर आपके पास बड़े बड़े ऑडियो रिकॉर्डर्स है जो कि बड़ी बड़ी मशीन्स होती है, उनके लिए ये गाइस दिया गया है। हालांकि आपका मेन कान 3.5 mm जैक से है तो आप उसे निकाल करके साइड में रख सकते हैं। उसके बाद आपको इसमें एक एक्स्ट्रा बैटरी मिल जाता है और यहाँ पर आपको फोम दी गई है जो कि माइक्रोफोन के ऊपर लगाना है। तो सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपको दो फोम और दो क्लिप्स दी गई है, यानी कि एक फोम और एक क्लिप एक्स्ट्रा दिया गया है। या फिर कभी टूटे या फिर आपका फोम कभी खो जाए तो उसके लिए आप इसे जो है चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आपको 20 फीट का लंबा माइक मिल जाता है, कुछ इंस्ट्रक्शन मैनुअल, और इसमें भी आपको सेम पाउच मिल जाता है जो कि दूसरे में आपको मिलता है। तो ये जो गाइस 20 फीट लंबा माइक्रोफोन है, इसे आपको ऑन करना होगा अगर आप DSLR में लगाते हैं और ऑफ पे रखना होगा अगर आप इसे स्मार्टफोन में लगाते हैं। तो इसमें स्विच दी गई है और ऑन करते हैं तो ये बैटरी पे चला जाता है, और अगर ऑफ रखते हैं तो ये स्मार्टफोन मोड पे चला जाता है, तो जिसमें बैटरी की ज़रूरत नहीं है। तो आप इसे रोटेट करके इसके अंदर का बैटरी देख सकते हैं। तो जी हाँ, इसमें बैटरी भी एक एक्स्ट्रा दी गई और एक पहले से इसमें जो है लगा हुआ है। तो DSLR में इससे रिकॉर्ड करने के लिए इसमें बैटरी की ज़रूरत पड़ जाती है। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इनके ऑडियो क्वालिटी के बारे में। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को सुना देता हूं दोनों की ही ऑडियो क्वालिटी।
तो दोस्तों सबसे पहले मैंने इसमें Maono का AU400 लगा दिया जो कि 6 फीट लंबी वायर के साथ आता है। तो इससे मैं कुछ इतनी दूर जा सकता हूँ और मेरी जो ऑडियो क्वालिटी है वो आपको कुछ इस तरह की आ रही है। तो काफ़ी अच्छी मुझे लगती है इसकी ऑडियो क्वालिटी। हालांकि जैसे जैसे मैं इसे अपने मुंह के ज़्यादा पास करते जाऊँ मेरा जो ऑडियो क्वालिटी है वो और भी ज़्यादा अच्छा होते जाता है। और मैंने इसमें कन्वर्टर के थ्रू लगाया है ताकि DSLR में काम करे, और बिना कन्वर्टर के लगाऊँगा तो मेरे स्मार्टफोन में भी काम करता है। तो बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी के साथ ये आता है।
हेलो हेलो सो दोस्तों, मैंने 20 फीट लंबा वायर इसमें लगा दिया है और मैं आपको बता दूं कि मैंने पूरा वायर खोला भी नहीं है क्योंकि मेरा रूम 20 फीट का नहीं है, उससे लगभग 6 फीट छोटा ही है, तो बहुत ज़्यादा वायर बच रहा है। तो अगर इस तरह की आप दूर का शॉट्स लेना चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं गाइज़ कि नज़दीक का ही ले बट लंबी वायर हो जिससे आप ज़्यादा वर्सेटैलिटी कर सकें, तो ये वायर काफ़ी अच्छी बन जाती है। तो आप सुन रहे हैं मेरी आवाज़ इसी माइक से, तो आपको पता चल रहा होगा कि इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है। मेरा रूम बिल्कुल ही खाली है, डोर्स पूरे बंद है, तो जो ऑडियो क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी जो है सुनाई दे रही होगी। तो मैं इसे अपने मुंह के पास लाने वाला हूं और उसके बाद आप लोगों को इसका ऑडियो क्वालिटी जो है और भी ज़्यादा सुनाने वाला हूं। तो मैं अपने फेस के पास बिल्कुल ही ला चुका हूं और इसके बाद आपको आवाज़ तो मेरी और भी ज़्यादा लाउड आ रही होगी। तो जी हाँ, इसकी ऑडियो क्वालिटी सच में मुझे लाजवाब लगती है। <laughs> तो गाइज़ आपने दोनों ही माइक्रोफोन का ऑडियो क्वालिटी अभी सुना और इससे आप पता लगा सकते हैं कि इनकी क्वालिटी कैसी है।
<laughs>
जो ये बिना बैटरी वाला माइक्रोफोन है इसकी भी ऑडियो क्वालिटी बहुत ही अच्छी आपको सुनाई दे रही होगी। और ये जो बैटरी वाला माइक्रोफोन है, जब मैंने इसे DSLR में कनेक्ट किया और ऑन पे रखा तब तो मेरी जो ऑडियो क्वालिटी है वो और भी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। तो यहाँ पे गाइस दोनों के ही अपना अपना एडवांटेजेस है और दोनों के ही अपने अपने डिसएडवांटेजेस हैं। एक में आपको बैटरी की ज़रूरत पड़ेगी, दूसरे में आपको बैटरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन एक काफ़ी ज़्यादा लंबा है और दूसरा काफ़ी ज़्यादा छोटा है, तो दोनों ही अपने अपने लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन बन जाते हैं।
तो अगर आपको एक सेटअप बनाना है तो मैं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा अगर आप 20 फीट लंबा वाला वायर लेते हो, ये काफ़ी ज़्यादा वर्सेटाइल हो जाता है क्योंकि गाइस आप इसे मोड़ करके तो छोटा कर सकते हो, बट छोटे वाले को खींच करके लंबा नहीं कर सकते हो, ये बात है। बट ओवरऑल गाइस मैं दोनों ही माइक्रोफोन से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस्ड हूँ और दोनों ही काफ़ी अच्छी ऑडियो क्वालिटी को प्रोवाइड करते हैं। अगर आपने 200-300 रुपये में कोई भी जेनेरिक माइक यूज़ किया होगा तो मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ गाइज कि इन माइक्रोफोन्स का बहुत ही बेहतरीन ऑडियो क्वालिटी है। अगर मैं इसे बोया से कंपेयर करूं तो दोनों के ही दोनों माइक्रोफोन गाइज बोया के माइक्रोफोन से भी कंपेरेबल है, उनमें मुझे बहुत बड़ी डिफरेंस नज़र नहीं आई। और उसके बाद गाइज ये क्योंकि एक लैपल माइक है, लेवेलियर माइक है और ये ऑमनी डायरेक्शनल है, यानी कि ये हर तरफ से साउंड को रिकॉर्ड करता है। तो अगर आप लोग ग्रुप में बातें वगैरह कर रहे हैं और अगर आप माइक को बीच में रख देंगे तो चारों तरफ से ऑडियो को रिकॉर्ड करेगा, जिससे सबकी ऑडियो जो है काफ़ी ज़्यादा क्लियर रिकॉर्ड होगी। लेकिन गाइस लैपल माइक का एक जो है डिसएडवांटेज ये है कि ये चारों तरफ से रिकॉर्ड करता है, इसलिए इसमें नॉइजेज भी ज़्यादा रिकॉर्ड होती है। तो अगर आप एक ऐसे एरिया में हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा हल्ला गुल्ला होता है, बहुत ज़्यादा नॉइजेज आते हैं, तब ये माइक्रोफोन्स आपको बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। तब आपके लिए फिर शॉटगन माइक्रोफोन्स आते हैं या फिर मोनो डायरेक्शनल माइक्रोफोन्स आते हैं, वो सब बाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक बिगिनर हैं और अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं अपने चैनल को और अगर आप एक अच्छे माइक्रोफोन की तलाश में हैं, आपको अपने DSLR के लिए, स्मार्टफोन के लिए चाहिए, तो इन दोनों में से आप कोई भी बाय कर सकते हैं। तो मेरी नज़र में गाइस दोनों ही बहुत ही लाजवाब है और दोनों की ही प्राइसिंग बहुत ही अच्छी है। ये आता है गाइस लगभग 600 रुपये के अंदर में और ये आता है गाइस लगभग 900 से 1000 रुपये के अंदर में। तो दोनों ही अपने हिसाब से काफ़ी ज़बरदस्त है। तो मैं कहूँगा इन दोनों को 4 आउट ऑफ 5 स्टार। तो गाइस अगर आज की हमारी वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारे वीडियो लाइक एंड कमेंट कीजिएगा। मैं रोजाना आप लोगों के लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे गैजेट्स को लेकर के आता रहूँगा। Thank you दोस्तों, बाय बाय, जय हिंद।